वस 1984 के सिख विरोधी दंगों की कुछ वे फाइलें नए सिरे से खुल गई हैं जिन में मद्द प्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ का भी नाम है यह एक तरह से कांग्रेश नत्रत को चुनोती है सोनिया गादी और कांग्रेश के लिए यह मुनासिब वक्त है कि वह 1984 की राजनीतिक परस्थितियां इसपष्ट करें बताएं कि तब उग्रवाद और अलगावाद के चलते पंजाब के क्या हालात थे कांग्रेश ऐसा करके ही परधान मंत्री नरेदर मोदी और हमिस्सा के इस दाओं का सामना कर सकती है हाला कि किसी भी सब्वेयों लोकतांत्रिक समाज में जन्मत के लिए प्रस्थत किये गए तरफों का गलत हो जाना कोई नई बात नहीं इसके बावजोद कांग्रेश या तो बता ही सकती है कि वर्स 1992, 1997, 2007, 2012 और 2017 से अब तक पंजाब में जब कांग्रेश का सासा रहा तब उस दोरां राज्य किन परस्थतियों से गुजरा दिल्ली में भी सिला दिच्छित के नत्रत में कांग्रेश 15 वर्सों तक सत्ता रून रही और उस समय पाड़ी का केंद्री नत्रत सोनिया गाधी के हाथों में था 1984 के सिख बिरोधी दंगे बहुत भावक और संबेदंसील मामला है लिहाजा उन पर चर्चा करते हुए राहुल गाधी पूरी तरह सचित रहते हैं इंगलेंड के सांसदों और इस्थानी नेताओं के साथ वारता में राहुल गाधी ने कहा उसे लेकर मेरे दिमाग में कोई संका नहीं है वह एक तरासदी थी एक दुख़द अनुभव आप कहते हैं कि कांग्रेस पार्टी उसमें लिप्त थी मैं इससे सहमत नहीं हूँ वह तो बस मारकाट और एक तरासदी थी इसके विप्रेद गोस्वामी को दिये गए एक साथ चातकार में राहुल गाधी ने स्वविकार किया था कि 1984 के सिख विरोधी दंगों में कुछ कांग्रेसी लिप्त थे इस साथ चातकार के दोरान कुछ इस तरा की बाते हुई थी क्या सिख विरोधी दंगों में कांग्रेसी लिप्त थे सायद कुछ कांग्रेसी लिप्त रहे होंगे क्या पिर्टों को इनसाफ मिला एक कांग्रेसी प्रक्रिया होती है जिससे उन्हें गुजरना पड़ा आप स्विकार करते हैं कि कुछ कांग्रेसी इसमें लिप्त रहे होंगे कुछ कांग्रेसीों को इसके लिए सजा दी गई अपनी राजनीतिक और चुनावी मजबूरियों के तहत राहुल गांदी वे बातें नहीं कह सके जो 1999 में दक्षिन दिल्ली से लोगसभा चुनाव लड़ते वक्त डाक्टर मनमोहन सिंग ने कही थी हाला कि पूरे दमखम से चुनाव लड़ने के बावजूद उन्हें भाजपा के विजय कुमार मलभोत्रा के हाथों हार का सामना करना पड़ा था 1999 के चुनाव में मनमोहन सिंग ने उन दंगों के लिए राष्टी स्वयं सेवत संग को जिम्मेदाल ठहराने की कोशिस की थी दो सितंबर 1999 को दिल्ली के प्रेस कलब आफ इंडिया में पत्रकार वारता को संभोजित करते हुए डाक्टर मनमोहन सिंग ने 1984 के सिख विरोधी दंगों को एक काला धब्बा और वेहद दुगत घटना करार दिया था इसके साथ ही उन्होंने यह भी इसपस्ट किया कि इसमें बता और संगठन कांग्रेस का कोई हाथ नहीं था